आज पूरे देश की आंखें नम हैं। सुरों की मलिका lata mangeshkar ने हमेशा के लिए इस दुनिया को अलविदा कह दिया है। lata mangeshkar के निधन से हर कोई सदमे में है। lata mangeshkar को कोरोना हुआ था। कोरोना संक्रमित होने के बाद उन्हें मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में भर्ती कराया गया था। कभी अपने गानों से आंखों में आंसू ला देने वाली लता जी ने आज दुनिया को अलविदा कह दिया है और एक बार फिर सभी चाहने वालों की आंखें उन्हें याद करते हुए भर आई हैं। अजीब दास्तां है ये, कहाँ शुरू कहाँ ख़त्म जैसे कई मशहूर गाने को आवाज़ देने वाली सिंगर lata mangeshkar के निधन से संगीत जगत ही नहीं बल्कि पूरे देश में शोक की लहर दौड़ गई है। उन्होंने अपनी मधुर आवाज़ के जरिए करोड़ों लोगों के दिलों में अपनी जगह बनाई है। भारत रत्न lata mangeshkar भारत की सबसे लोकप्रिय और आदरणीय गायिका हैं, जिनका छह दशकों का कार्यकाल उपलब्धियों से भरा पड़ा है। इनकी मधुर आवाज़ ने करीब छह दशकों से भी ज़्यादा संगीत की दुनिया को सुरों से नवाजा है। भारत की स्वर कोकिला lata mangeshkar ने 20 भाषाओं में तीस हज़ार से अधिक गाना गाए हैं। उनकी आवाज़ सुनकर कभी किसी की आंखों में आंसू आ गए तो कभी सीमा पर खड़े जवानों को सहारा मिला। लता जी अपने आखिरी वक्त तक स्वयं को पूरी तरह संगीत को समर्पित कर रखा था। उनका जन्म 28 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को मध्य प्रदेश के इंदौर में हुआ था। लता जी का पूरा नाम कुमारी लता दीनानाथ मंगेशकर है और उनके पिता दीनानाथ मंगेशकर एक कुशल रंगमंचीय गायक थे। अपने पिता के सानिध्य में लता जी ने बचपन से ही संगीत की तालीम लेनी शुरू कर दी थी। जब वे पाँच साल की थी तभी से उन्होंने संगीत सीखना शुरू कर दिया था। उनके साथ उनकी बहनें आशा, उषा और मीना भी संगीत सीखा करती थी। सुरीली आवाज़ों वाली लता को पाँच साल की छोटी उम्र में ही उन्हें पहली बार एक नाटक में अभिनय करने का मौका मिला। ये शायद ही लोगों को पता होगा, लेकिन लता जी ने बॉलीवुड में शुरुआत अपनी एक्टिंग से किया था। हालांकि उन्हें एक्टिंग से ज़्यादा गाने में दिलचस्पी थी। उनके जीवन का असली संघर्ष उनके पिता के मौत के बाद शुरू हुआ। लता जी के पिता साल 1942 में दुनिया को अलविदा कह गए। इस दौरान लता जी केवल तेरह साल की थी। तब नवयुग चित्रपट फिल्म कंपनी के मालिक और इनके पिता के दोस्त मास्टर विनायक ने इनके परिवार को संभाला और lata mangeshkar को एक सिंगर और अभिनेत्री बनाने में मदद की। लता जी के लिए बॉलीवुड में अपना नाम बनाना आसान नहीं था। शुरुआत में तो कई संगीतकारों ने उन्हें उनकी पतली आवाज़ के लिए गाने का काम देने से साफ मना कर दिया, लेकिन इरादों की पक्की lata mangeshkar गाने में अपनी आवाज़ देने की कोशिश लगातार करती रही। धीरे-धीरे अपनी लगन और प्रतिभा के बल पे उनको काम मिलने लगा। लता जी की अद्भुत कामयाबी ने लता जी को फिल्मी जगत की सबसे मजबूत महिला बना दिया था। लता जी को सर्वाधिक गीत रिकॉर्ड करने का भी गौरव प्राप्त है। फिल्मी गीतों के साथ साथ उन्होंने गैर फिल्मी गीत भी बहुत बखूबी से गाए हैं। लेकिन लता जी के निधन से देश पूरा शोक में डूब गया है। Desk report, DK news.